नमस्कार सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से Agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करता हूं। हम लोग रोज Agriculture के बेहतरीन प्रश्नों के साथ मुलाकात करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, कृषि विज्ञान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे आईसीआर हो, BHU, AFO, IBPS, agriculture TGT, PGT, NABARD, FCI, ठीक है, जो भी इस तरीके के एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी से संबंधित प्रश्नों को रोजाना लेकर आते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं, सबका हम Agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, ये जेनेटिक्स से क्वेश्चन है, ठीक है, तो ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और इसका आंसर देंगे। एक जीव के अनुवांशिकीय पदार्थ में अचानक हुए परिवर्तन से उपार्जित विभिन्नता क्या कहलाती है? बायोटाइप, उत्परिवर्तन, सहलगनता या अनुवांशिकी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उत्परिवर्तन कहलाएगा। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या कहलाएगा? म्यूटेशन कहलाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे अपने स्क्रीन पर। क्वेश्चन कह रहा है कुकुरबिटेसी कुल के अधिकतर पौधे होते हैं हर्मेफ्लाइड, मोनोसियस, डायोसियस या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप लोगों को बता दें कुकुरबिटेसी कुल के अधिकतर पौधे क्या होते हैं? मोनोसियस होते हैं, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन एक अपवाद के रूप में है, ठीक है, वो याद रखेंगे परवल, ठीक है, परवल कौन सा है? डायोसियस हो जाएगा। और इसमें देखेंगे हर्मोफ्लाइट के अंदर आम आ जाएगा, क्या आ जाएगा? आम आ जाएगा, याद रखेंगे। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है एफ वन संकर संतति का उनके जनकों से अधिक श्रेष्ठ होना क्या कहलाता है? ठीक है, मान लीजिए ए है और बी है, इन दोनों के क्रॉस करवाएंगे तो संकर उत्पन्न होगा, यानी ए बी पैदा होगा। इसको कहते हैं एफ वन पीढ़ी, ठीक है, एफ वन पीढ़ी कहा जाता है। तो ये अपने पूर्वजों से किस प्रकार श्रेष्ठ है ये आपको बताना है। संकरोज, प्रभाविता, सहलगनता या उत्परिवर्तन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि संकर ओज, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। क्वेश्चन नंबर चार आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है पादप रोग के लिए सबसे उत्तरदायी कारक कौन सा है? जीवाणु, विषाणु, फफूंदी या माइकोप्लाज्मा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फफूंदी, ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको मोल्ड, मोल्ड कहा जाता है, याद रखेंगे। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच पर।
क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे। दोस्तों, यदि आप लोगों को Agriculture की किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो ईमानदारी के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यह आप लोगों का परिवार है जो सरकारी नौकरी की तरफ ले जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे अपने स्क्रीन पर। सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। सूची वन के अंदर सब्जियों के नाम लिखे हुए हैं, सूची दो के अंदर वनस्पति का नाम बताना है, उस सब्जी का बॉटनिकल नाम बताना है। तो मूली का बॉटनिकल नेम क्या होता है? तो मूली का बॉटनिकल नेम सबको मालूम है, रेफिनस सेटाइवस हो जाता है सेकंड ऑप्शन के साथ। लहसुन का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? एलियम सेटाइवम हो जाएगा तीन ऑप्शन के साथ। बैगन का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? तो इसका सोलेनम मेलोंजेना हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन के साथ चला जाएगा। तरबूज का वैज्ञानिक नाम होता है सीटुलस लेंटस, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन के साथ चला जाएगा। इस प्रकार से मिलाप कर लेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर। क्वेश्चन नंबर छः आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है नींबू में डाइबैक रोग का कारण क्या है? तांबा की अधिकता, मैंगनीज की कमी, तांबा की कमी या मैंगनीज की अधिकता। तो मैंगनीज की अधिकता के कारण तो होगा नहीं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, तांबा की अधिकता के कारण। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डिफिशियंसी ऑफ कॉपर्स याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे स्क्रीन पर। क्वेश्चन कह रहा है हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? तिल से, धान से, सरसों से या बाजरा से? तो हरित बाली को डाउनी मिल्ड्यू कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? डाउनी मिल्ड्यू के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। तो तिल में जो रोग लगता है वो लगता है फाइलोडी, ठीक है, फाइलोडी, फाइलोडी रोग लगता है, याद रखें, माइकोप्लाज्मा की कमी के कारण, ठीक है। धान में खैरा लगेगा, खैरा रोग, और उसके बाद सरसों के अंदर क्या लगेगा? वाइट रस्ट, ठीक है, वाइट रस्ट। और बाजरा के अंदर लगेगा हरित बाली रोग। डी ऑप्शन यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, काफी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एंटोमोलॉजी से लिया गया है। क्वेश्चन कह रहा है कीटों का मुख्य लक्षण क्या होता है? तीन जोड़ी टांगे, दो जोड़ी पंख, चार जोड़ी टांगे या उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी तीन जोड़ी टांगे जो पाई जाती हैं वो कीट श्रेणी में आते हैं। तो ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर नौ आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है कीटों के मुख्य उत्सर्जी अंग कौन सा है? यूट्रिकुल ग्रंथि, कॉक्सल ग्रंथि या प्रोथेरेसिक ग्रंथि या मेलपीगी नलिकाएं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेलपीगी नलिकाएं। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये कीटों का मुख्य उत्सर्जी अंग होता है, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर।
क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे अपनी स्क्रीन पर। क्वेश्चन करा है, टिड्डी चेतावनी संगठन की स्थापना कब और कहाँ की गई? वर्ष उन्नीस सौ उनसठ जोधपुर में, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी जोधपुर में, या वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस जोधपुर में, या वर्ष दो हज़ार चौदह जोधपुर में। एक बात साफ नजर यहाँ आ रही है कि इसकी स्थापना जो है ये कहाँ हुई? जोधपुर में हुई है, लेकिन आपको सन बताना है कौन से सन में की गई थी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस जोधपुर में टिड्डी चेतावनी संगठन की स्थापना किया गया। ठीक है, याद रखेंगे। और ये है कहाँ पर? राजस्थान के अंदर। ठीक है, राजस्थान के अंदर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे ग्यारह, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। सूची वन के अंदर दलहनी फसलें को नाम दिया हुआ है, सूची दो के अंदर प्रोटीन प्रतिशत बताना है, कौन सी दलहन के अंदर कितना प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। ठीक है, तो देखते हैं उड़द के अंदर प्रोटीन की मात्रा जो पाई जाती है वो पाई जाएगी चौबीस परसेंटेज। ठीक है, तीन के साथ चला जाएगा। चना के अंदर जो प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है वो इक्कीस परसेंट पाया जाता है, याद रखेंगे। मसूर के अंदर जो प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है वो पाई जाती है पच्चीस परसेंट। ठीक है, तीन ऑप्शन के साथ, सॉरी दो, दो, दो ऑप्शन के साथ। और चौला के अंदर जो प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है बाईस परसेंटेज। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन के साथ। इस प्रकार से हम मिलाप कर लेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चन आजकल एग्जाम में बहुत अधिक पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग इस प्रकार से क्वेश्चन को तैयार करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बारह, यदि किसी विलयन में कोशिका को रखने से उसका आयतन बढ़ जाता है तो ऐसे विलयन को क्या कहा जाता है या क्या कहलाता है? अति परासारी, अल्प परासारी या सम परासरी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऐसे विलयन को क्या कहते हैं? बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाइपर, हाइपरोटोनिक, ठीक कहा जाता है इसको, याद रखें, बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे, निम्नलिखित में से किसके द्वारा जड़ें जल का अधिकतम अवशोषित करती हैं? ठीक है, जड़ें जो होती हैं जल का अधिकतम अवशोषण का कार्य करती हैं, परिपक्वन क्षेत्र से या दीर्घीकरण क्षेत्र से, मूल रोम क्षेत्र से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मूल रोम से। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, रूट हेयर से। ठीक है, हेयर से करती हैं ये, याद रखेंगे। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, वन अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर के अनुसार निम्नलिखित में से किसे सर्वश्रेष्ठ वन कहा गया? आरक्षित वन, संरक्षित वन, ग्राम वन या सामान्य वन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, रिजर्व फॉरेस्ट। ठीक है, रिजर्व फॉरेस्ट, इसको क्या माना गया है? सर्वश्रेष्ठ वन कहा गया है। ठीक है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे, काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी क्वेश्चन है, इसका आंसर आसानी से आप लोग दे सकते हैं। निम्नलिखित में से मुर्गों की कौन सी नस्ल लड़ाई के लिए प्रसिद्ध है? व्हाइट लेग हॉर्न, कड़कनाथ, असील या मा, फ्लाई माउथ रॉक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा असील। असील जो मुर्गा होता है इसका काम होता है लड़ाई के रूप में या मनोरंजन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पर। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, निम्नलिखित में से दुधारू गाय की नस्ल नहीं है। इसमें से बताना है कौन सी दुधारू गाय की नस्ल नहीं है। नागौरी, कांकरेज, मालवी या उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। ठीक है, ये जो जितनी भी नस्लें हैं ये दुधारू नस्ल नहीं मानी गई हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नागौरी जो नस्ल है ये भारवाहक भारवाहक नस्ल है। ठीक है, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। सूची वन के अंदर कुछ किस्मों के नाम दिए हुए हैं, सूची दो के अंदर फसल का नाम दिया है। आपको बताना है कौन सी फसल की कौन सी किस्म है। जगन्नाथ किसकी किस्म है, तो ये आपको बताना है। तो जगन्नाथ किस्म हो जाएगी धान की, फोर्थ ऑप्शन के साथ चला जाएगा। अंबर किसकी किस्म है, तो अंबर हो जाएगी जौ की किस्म है, थर्ड ऑप्शन के साथ। सी एस एच वन ये किस्म हो जाएगी ज्वार की। उसके बाद माही कंचन ये हो जाएगी मक्का की। ठीक है, इस प्रकार से हम मिलाप कर लेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे, फल और सब्जियों के परिरक्षण के लिए सामान्यतः कितनी सांद्रता नमक के घोल का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, ये आपको बताना है। पाँच से पंद्रह परसेंट, पंद्रह से पच्चीस परसेंट, पच्चीस से पैंतालीस परसेंट या पैंतालीस से पचपन परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, पंद्रह से लेकर पच्चीस परसेंट। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बीस अपने स्क्रीन पर। पूछ रहा है बिथेनिन या एल्कोलाइड्स पाया जाता है अफीम में, सर्पगंधा में, इसबगोल में या, या अश्वगंधा में। ठीक है, तो ये आपको बताना है बिथेनिन एल्कोलाइड्स किसमें पाया जाता है, अफीम में, सर्पगंधा, इसबगोल, अश्वगंधा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ये पाया जाता है अश्वगंधा के अंदर। ठीक है, अश्वगंधा के अंदर डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्कीस, इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है एगमार्क कब अपनाया गया। ठीक है, सॉरी दोस्तों, एगमार्क कब बनाया गया ये आपको बताना है, कौन से सन में, वर्ष उन्नीस सौ पाँच, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस, वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस या वर्ष उन्नीस सौ छाछठ।
एगमार्क क्या होता है? कृषि उत्पादों की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए एगमार्क चलाया गया, ठीक है। तो ये आपको बताना है ये कब बनाया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर 1905 में क्या हुआ था? आई ए आर आई की स्थापना हुई थी। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में आई सी आर की स्थापना, ठीक है, और वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में सीड एक्ट, ये आपको याद होना चाहिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। क्वेश्चन नंबर 22 आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से केले में सर्वाधिक पाया जाता है विटामिन ए, वसा का प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए केले के अंदर सबसे अधिक कौन सा पोषक तत्व पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, यानी डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। केले के अंदर क्या पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तेईस, बेलपत्र का वानस्पतिक नाम क्या है? ठीक है, आपको बताना है बेलपत्र का वैज्ञानिक नाम क्या होता है। Malus domestica, Arachis hypogaea, Aegle marmelos या चीनोपोडियम एल्बम। तो चीनोपोडियम एल्बम जो होता है ये बथुआ का वैज्ञानिक नाम होता है, याद रखेंगे। एगल मार्मलोस ये हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है, ये होता है बेलपत्र का वैज्ञानिक नाम। एरेकिस हाइपोजिया ये होता है मूंगफली का, ठीक है, मूंगफली का वैज्ञानिक नाम। और मेलस डोमेस्टिका ये होता है सेब का बॉटनिकल नेम। और एक चीज़ और, सबसे ज़्यादा ये जो बेल है भारत के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है, और ये किस फैमिली से बिलोंग करता है तो याद रखेंगे रूटेसी, रूटेसी फैमिली से बिलोंग करता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौबीस, चौबीस नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से असुमेलित कौन सा है? इसमें से बताना कौन सा सुमेलित नहीं है। गेहूं के अंदर पिकिंग होता है, जूट के अंदर रेटिंग होता है, मूंगफली के अंदर पैगिंग होता है, मक्का के अंदर टैसलिंग होता है। तो मक्का के अंदर टैसलिंग होता है ये तो सही है, मूंगफली के अंदर पैगिंग होता है ये भी सही है, जूट के अंदर रेटिंग होता है ये भी सही। तो असुमेलित को देखना था तो ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, गेहूं के अंदर पिकिंग नहीं पाया जाता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखेंगे। पच्चीस नंबर कह रहा है नोरिन टेन गेहूं का ड्वार्फ जीन है जिसकी खोज किस वैज्ञानिक के द्वारा की गई थी? विलियम गॉट के द्वारा, डॉक्टर जी एस खुश के द्वारा, इंगो पोट्रिक्स द्वारा या गोरिंजरो इनाजुका द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है, गोनिंजरो इनाजुका द्वारा। इनके द्वारा क्या हुआ था कि नोरिन टेन जो है गेहूं का ड्वार्फ जीन है, इन, इनके द्वारा खोजा गया था, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। विलियम गॉट के द्वारा हरित क्रांति का शब्द दिया गया था, ठीक है। और नोरिन टेन का सबसे ज़्यादा प्रयोग किसने किया था? एन ई बोरलोग के द्वारा, ठीक है, एन ई बोरलोग के द्वारा सबसे ज़्यादा नोरिन टेन का प्रयोग किया गया था। और चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पर। क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे। 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से सर्वाधिक क्षारीयता सहनशील वाली सस्य फसल बताना है, कौन सी है? खजूर, अनार, बाजरा या जौ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जौ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सस्य वाली फसल पूछा था तो जौ हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट। अगर पूछता फलों में तो खजूर, अनार ये दोनों ही सहनशील है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 27, निम्नलिखित में से सत्य कथन कौन सा है? इसमें से सही कथन छांटना है। देखते हैं ऑप्शन, सामान्य मृदा का स्थूल घनत्व कण घनत्व के बराबर होता है। बी ऑप्शन, सामान्य मृदा का स्थूल घनत्व कण घनत्व के दोगुना होता है। सी ऑप्शन, सामान्य मृदा का स्थूल घनत्व कण घनत्व से आधा होता है। या ए ए या ए बी सी दोनों सही है। ठीक है, आपको बताना है ए और सी क्या दोनों सही है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी ऑप्शन। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर। सामान्य मृदा का स्थूल घनत्व क्या होता है? कण घनत्व से आधा होता है। ठीक है, तो ये हमारा सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर। क्वेश्चन नंबर 28 आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है अरंडी में पाए जाने वाला हानिकारक रसायन कौन सा होता है? सेपोनिन, एजेंडीरेक्टिन, सोलेनिन या रिसिन। तो अरंडी के अंदर जो पाया जाता है हानिकारक रसायन वो पाया जाता है रिसिन, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनतीस, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व परागकण निर्माण में सहायक होता है? बोरान, मोलिब्डेनम, तांबा या लोहा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोरान। बोरान ऐसा तत्व है जो कि परागकण के निर्माण में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीस आपके स्क्रीन पर है। दोस्तों, यदि आप लोगों को Agriculture की किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो ईमानदारी के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यह आपका परिवार है जो कि सरकारी नौकरी की तरफ जरूर ले जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर तीस आपकी स्क्रीन पर है, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और इसका आंसर देंगे। सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। सूची वन के अंदर कुछ फसलों के नाम दिया हुआ है। सूची दो के अंदर उत्पादकता में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, ठीक है, उत्पादकता में अग्रणी राज्य बताना है कौन सा राज्य है। तो देखते हैं सोयाबीन में जो अग्रणी राज्य है वो हो जाएगा कौन सा, आपको याद होना चाहिए तेलंगाना, यानी फोर्थ ऑप्शन के साथ चला जाएगा। गन्ना में, गन्ना में हो गया है तमिलनाडु, ठीक है, उत्पादकता पूछ रहा है ना कि उत्पादन पूछ रहा है, याद रखेंगे। प्रोडक्टिविटी पूछ रहा है यहाँ पर। कपास, कपास में कौन सा राज्य है, तो कपास उत्पादन में राजस्थान, उत्पादकता में राजस्थान, ठीक है। और कुल दलहन उत्पादन में हो जाएगा गुजरात।
उत्पादकता में हो जाएगा गुजरात। ये याद रखेंगे, उत्पादकता पूछ रहा है ना कि उत्पादन। तो इस प्रकार से हम मिलाप कर लेंगे, चार दो तीन एक। ये करंट का डाटा है, तो इस हिसाब से आपको तैयार करना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला होता है क्वेश्चन। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त हुई। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। कल फिर मुलाकात करते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक सभी लोगों को धन्यवाद।